देशवासियों को गणतंत्र दिवस अर्थात रिपब्लिक डे, डे की ढेर सारी शुभकामनाएँ। हम ये समझते हैं कि इंडिपेंडेंट डे, संविधान दिवस और रिपब्लिक डे सब में क्या अंतर होता है, इसको थोड़ा बारीकी से समझते हैं। और संविधान को दो महीने लेट क्यों किया गया, बना के उसे लागू क्यों नहीं किया गया था, दो महीने बाद क्यों लागू किया गया। देखिए, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम आजाद हो गए, हम अंग्रेजों से आजाद हो गए। हालाँकि उस समय भी हमारे ऊपर फ्रांस का कब्जा था और पुर्तगालियों का कब्जा था। तो वो लोग पुर्तगाली फाइनली उन्नीस सौ इकसठ में गए हैं सब, गोवा को आजाद करके, सबसे बाद में गोवा आजाद हुआ है। तो हम लोग तो आजाद हो गए थे, लेकिन बात यहाँ ये आती है कि आजाद हम अंग्रेजों से हो गए थे, लेकिन हमारे ऊपर किसी का शासन ही नहीं था। तो हमारे ऊपर कौन शासन करेगा, ये कोई डिसाइड नहीं था। इसलिए 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम आजाद हो गए थे, इसलिए उस दिन हम आजादी दिवस इंडिपेंडेंट डे मनाते हैं। लेकिन हम लोग के ऊपर अंग्रेज कहते कि हम आपको फाइनली छोड़ के तभी जाएँगे जब आप संविधान बना लेंगे तब। तो हम लोग संविधान 1946 से उन्नीस सौ उनचास के बीच में बनाए, जो फाइनली बन के तैयार हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसलिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हम कहते हैं संविधान दिवस। तो आजाद हो गए, संविधान हो गया यहाँ पे। लेकिन जब तक ये संविधान लागू नहीं हो जाता, हम कैसे कहेंगे हमारे ऊपर किसका शासन चल रहा है? रियलिटी में देखिएगा हमारे ऊपर किसका शासन है, संविधान का। सुप्रीम कोर्ट, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, नीचे से ऊपर तक सब संविधान के अधीन काम करते हैं। तो संविधान बन गया था लेकिन लागू ही नहीं हुआ था। इसे दो महीना बाद लागू किया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से दो महीना जोड़ेंगे तो वो 26 जनवरी 1950 हो जाएगा। जिस दिन संविधान लागू हुआ उस दिन हम लोग मनाते हैं Republic Day. और Republic Day का मतलब होता है भारत एक रिपब्लिक है, अर्थात यहाँ के राष्ट्रपति जो हैं वो खानदानी नहीं होंगे, वंशानुगत नहीं होंगे, बल्कि चुन के आएँगे। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री हम लोग के यहाँ चुन के आते हैं और इन्हीं लोग का हमारे ऊपर शासन रहेगा। इस वजह से जिस दिन हम आजाद हुए उस दिन को हम पंद्रह अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस इंडिपेंडेंट मनाते हैं। संविधान जिस दिन बनकर तैयार हुआ था कि उसको मनाते हैं 26 नवंबर को संविधान दिवस। लेकिन जिस समय हमारे ऊपर उस संविधान को लागू कर दिया गया, हम लोगों को संविधान के अधीन किया गया, उस दिन को हम मनाते हैं 26 जनवरी के रूप में Republic Day के दिन। यह हम टोटल मैटर ये।